जय श्री राधे। प्रिय सनातन धर्मानुरागी बंधुओं व माताएं, Vedic Rishi चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है। श्री पुरुषोत्तम मास माहात्म्य की कथा आप सबको श्रवण करा रहे हैं। आज चतुर्दशोध्याय की कथा। श्री गणेशाय नमः। श्री गुरुभ्यो नमः। श्री गोपीजनवल्लभाय नमः। वंदे वन्दारुमन्दारं वृन्दावन विनोदिनं वृन्दावन कलानाथं पुरुषोत्तम अद्भुतं नारायणं नमस्कृत्य नरं चैव नरोत्तमं देवीं सरस्वतीं व्यासं ततो जयमुदीरयेत। गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णु गुरुर्देवो महेश्वर गुरुः साक्षात् परब्रह्म तस्मै श्री गुरुवे नमः। श्रीनारायण उवाच। अथ चिन्तातुरस्य गृहं वाल्मीकिराययौ यो रामचरितं दिव्यं चकार परमाद्भुतम्। श्री नारायण जी बोले, इसके बाद चिंता से आतुर राजा दृढ़धन्वा के घर वाल्मीकि मुनि आए, जिन्होंने परम अद्भुत तथा सुंदर श्री रामचंद्र जी का जीवन चरित्र वर्णन किया। राजा दृढ़धन्वा ने दूर से ही वाल्मीकि मुनि को आते देख कर घबराहट के साथ जल्दी से उठकर भक्ति युक्त हो उनके चरणों में दंडवत प्रणाम किया। भली भांति पूजा कर उत्तम आसन पर ऋषि को बैठाकर उनके चरणों को अपने गोद में लेकर दोनों हाथों से धोया और उन चरणोदक को बड़े हर्ष के साथ सिर से धारण कर सुख पक्षी की बात स्मरण करते हुआ करता हुआ राजा दृढ़धन्वा ने मधुर वचन से यों कहा। दृढ़धन्नो उवाच, भगवन् कृतकृत्योऽहं भाग्यवानस्मि साम्प्रतम् अद्यं मे सफलं जन्म याद्यार्थोऽधिगमत गतः प्रभु। दृढ़धन्वा बोले, हे भगवान, इस समय मैं कृतकृत्य हूँ, भाग्यवान हूँ, मेरा जन्म जन्म सफल हुआ। हे प्रभु, आज मेरा मनोरथ पूर्ण हुआ। आज आपके प्रत्यक्ष दर्शन से शास्त्रादिकों के यथार्थ अर्थ का ज्ञान सफल हुआ। हे जगत के पावन करने वालों की पावन करने वाले, आज मैं अपने भाग्य का क्या वर्णन करूं। श्री नारायण उवाच मुनिशार्दूलं वीरराम स भूपतिः वाल्मीकिरपीतं दृष्ट्वा राजनं विनयान्वितम्। श्री नारायण बोले, इस तरह वाल्मीकि मुनि को कहकर वह राजा मौन हो गए। बाद में वाल्मीकि मुनि उस राजा को विनय युक्त देखकर बड़े प्रसन्न हुए और जनता को आनंदित करते हुए बोले, वाल्मीकि जी बोले, हे नृप श्रेष्ठ, ठीक है ठीक है, तुम में उक्त प्रकार की सब बातों का होना संभव है। हे राजन, तुम चिंता से आतुर क्यों हो? सो सब मन की बात कहो। ऐसा मालूम पड़ता है कि तुम्हारी कुछ कहने की इच्छा है, इसलिए हे महामते उसे कहो। राजा दृढ़धन्वो उवाच, भवदीय पदाम्भोज कृपया मे सुखं सत्, परन्त्वेको महान विद्वन् संदेहो हृदय मम। राजा दृढ़धन्वा जी बोले, आपके चरण कमल की कृपा से हमेशा सुख है, परंतु हे विद्वान, हे महर्षि, हमारे हृदय में एक बड़ा संदेह है। वन में होने वाले सुख पक्षी के मुख से निकले हुए बाण के समान उस वचन को मैं दूर कैसे करूं? किसी समय मैं शिकार खेलने के लिए गहन वन में निकल गया। वहां भ्रमण करता हुआ एक तालाब देखा, उसका जल पिया। बाद में थकावट दूर करने के लिए एक बड़े बटवृक्ष के नीचे बैठ गया। अत्यंत घनी तथा सुंदर छाया वाले और मन एवं नेत्रों को आनंद देने वाले उस वृक्ष पर बैठे हुए सुंदर शुक पक्षी को देखा। जब उस शुक पक्षी पर हमारी दृष्टि गई, तब उसने हमारे सम्मुख होकर एक श्लोक पढ़ा कि इस पृथ्वी पर विद्यमान अतुल सुख को देखकर तू आत्मा का चिंतन नहीं करता है तो इस संसार के पार कैसे जाएगा। मैं इस प्रकार शुक पक्षी के वचन को सुनकर विस्मित हो गया। हे ब्रह्मन, मैं नहीं जानता कि उस शुक पक्षी ने क्या कहा। इस हमारे हृदय में संदेह को आप दूर करने के योग्य हैं। हमारा राज्य सुख तथा सुंदर चार पुत्र, सुंदर पतिव्रता स्त्री, हाथी, घोड़ा, रथ, सेना, हे ब्रह्मन, ये सब अतुल समृद्धि इस समय हमें किस पुण्य से प्राप्त है। यह सब विचार कर संक्षेप में कहने के योग्य आप हैं। राजा दृढ़धन्वा के वचन को वाल्मीकि मुनि सुनकर प्राणायाम कर एक मुहूर्त तक ध्यान में मग्न हो, हाथ में रखे हुए आंवला के फल के समान विश्व संसार के भूत भविष्यत और वर्तमान विषय हैं, उनको हृदय में समाधि के बल से जानकर और निश्चय कर राजा से बोले। वाल्मीकि उवाच श्रोण भूपतिर्साधुर प्राग जन्म चरितम तव। पुरा जन्मनि राजेंद्र भवान द्रविड़ देशजः द्विजः कश्चित् सुदेवाख्य ताम्रपर्णी तटे वसन्। धार्मिकः सत्यवादी च यथा लाभेन तोषवान वेदाध्ययन संपन्नो विष्णु भक्ति परायणः। वाल्मीकि मुनि जी बोले, हे राजाओं में श्रेष्ठ, अपनी पूर्व जन्म का चरित्र तुम सुनो। हे राजेंद्र, पूर्व जन्म में आप द्रविड़ देश में ताम्रपर्णी नदी के तट पर वास करने वाले सुदेव नामक ब्राह्मण थे। धार्मिक सत्यवादी जो मिल जाए उतने में ही संतोष करने वाले, वेदाध्ययन में संपन्न, विष्णु भक्ति में परायण रहा करते थे। अपने अग्निहोत्र आदि यज्ञों के द्वारा भगवान हरि को प्रसन्न किया। इस प्रकार रहते हुए तुम्हारी गुणवती स्त्री थी। वह गौतम ऋषि की सुंदर कन्या गौतमी नाम से प्रसिद्ध हो शंकर की सेवा में तत्पर पार्वती के समान तुम्हारी प्रेम से सेवा करती थी। गृहस्थ आश्रम धर्म में धर्मपूर्वक वास करते हुए बहुत समय बीत गया, परंतु तुमको संतति नहीं हुई। एक दिन अपनी स्त्री से सेवित आसन पर बैठा हुआ दुखित ब्राह्मण गदगद स्वर में बोला, ऐ सुंदरी, संसार में पुत्र से बढ़कर दूसरा सुख नहीं है और तप दान से उत्पन्न पुण्य दूसरे लोक में सुख देने वाला हो। शुद्ध वंश में होने वाली संतति इस लोक में तथा परलोक में कल्याण करने वाली होती है। उस श्रेष्ठ पुत्र के न मिलने से मेरा जीवन निष्फल है। न तो मैंने पुत्र का प्यार किया और न वेद पढ़ने के लिए सोने से जगाया, न तो उसका विवाह किया, इसलिए मेरा जन्म तो व्यर्थ में चला गया। अभी मेरी मृत्यु हो, मेरे को आयुष्य प्रिय नहीं है। इस प्रकार अपने प्रिय पति का वचन सुनकर स्त्री गौतमी खिन्न मन हो गई। बाद में धैर्य धारण करती हुई प्रिय वचन बोलने में चतुर, प्रिय पति के प्रेम में मग्न वह स्त्री अपने पति को समझाने के लिए सुंदर वचन बोली। गौतम्योवाच मा मा प्राणेश्वर ब्रूहि तुच्छवाक्यानि साम्प्रतं भवविधा भगवता नैवं मुह्यन्ति शूरयः।
गौतमी बोली, हे प्राणेश्वर, अब इस तरह तुच्छ वचनों को न कहिए कि समान भगवत भक्त विद्वान लोग मोह को प्राप्त नहीं होते हैं। हे विभु, आप सत्य धर्म में तत्पर रहने वाले हो, अपने स्वर्ग को जीत लिया है। हे सुव्रत अर्थात हे सुंदर व्रत करने वाले, आप जैसे ज्ञानी को पुत्रों से सुख की प्राप्ति कैसी? अर्थात ज्ञानी पुरुष पुत्रों से होने वाले सुख की इच्छा नहीं करते हैं। हे ब्रह्मन, पहले चित्रकेतु नामक राजा पुत्र शोक से संतप्त हुआ, तब नारद और अंगिरा ऋषि के आने पर पुत्र शोक से मुक्त हो संसार से उद्धार को प्राप्त। इसी प्रकार राजा अंगवेन नामक दुष्ट पुत्र के कारण रात्रि के समय वन को चले गए। इसी तरह हे स्वामीन, आपको भी संतति दुख देने वाली होगी। फिर भी हे तपोधन, यदि आपको शतपुत्र की लालसा है तो प्रसन्नता से जगत के नाथ समस्त अर्थों के दाता हरि भगवान की आराधना करें। हे ब्रह्मन, पहले संख्या सांख्याचार्य कर्दम ऋषि ने जिनकी आराधना कर पुत्र को प्राप्त किया, जो पुत्र योगियों में श्रेष्ठ कपिल देव नाम से प्रसिद्ध हुआ। ब्राह्मण श्रेष्ठ इस प्रकार अपनी धर्मपत्नी के वचन सुनकर तथा निश्चय कर उस अपनी गौतमी स्त्री के साथ ताम्रपर्णी नदी के तट पर गए। बाद वहां जाकर उस पवित्र तीर्थ में स्नान कर वह अत्यंत श्रेष्ठ तप करना प्रारंभ किया। पांच पांच दिन के बाद सूखे पत्ते तथा जल का आहार करते थे। इस प्रकार तप करते हुए उस तपोनिधि सुदेव ब्राह्मण को चार हजार वर्ष व्यतीत हो गए। ये ब्राह्मण उसकी इस तपस्या से तीनों लोक कांप उठे। भक्तवत्सल भगवान उस सदैव सुदेव ब्राह्मण के अत्यंत उग्र तपस्या को देखकर जल्दी से गरुड़ पर सवार होकर प्रकट हो। श्री नारायण उवाच तम दृष्ट्वा नवजलदोपमं मुरारी दोर्दण्डैर्जगतवनक्षमैर्चतुर्भिः संलक्ष्य मुदितमुखं सुदेव शर्मा साष्टांगनतिमकरोन्नमुदा मुकुंदम। श्री नारायण जी बोले, नवीन मेघ के मेघ के समान जगत की रक्षा करने में समर्थ चार भुजा वाले प्रसन्न मुख मुरारी को देख कर सुदेव शर्मा ब्राह्मण हर्ष के साथ मुकुंद भगवान को साष्टांग प्रणाम किया।
श्रीमन्नारायण नारायण नारायण, भजमन्नारायण नारायण नारायण, श्रीमन्नारायण नारायण नारायण, भजमन्नारायण नारायण नारायण, श्रीमन्नारायण नारायण नारायण, भजमन्नारायण नारायण नारायण। श्री बृहत् नारदीय पुराणे पुरुषोत्तम मास महात्म्य श्री नारायण नारद संवादे चतुर्थोध्याय। श्री पुरुषोत्तम भगवान की जय। प्रिय बंधु, अध्याय संपन्न होने पर विष्णु अष्टोत्तर शतनाम, विष्णु सहस्रनाम, हरिनाम के द्वारा तुलसी पत्र अर्चन, श्वेत तिल अर्चन, पुष्पदल अर्चन अवश्य करें। करने के उपरांत भगवान नारायण की, पुरुषोत्तम भगवान की आरती करें। श्री परमेश्वर स्तोत्रम। जगदीश सुशीस भवेश विभो परमेश परात्पर पूत पितः प्रणतं पतितं हतबुद्धिबलं जनतारण तारयतापितकं गुणहीन सुदीन मलिन मतिं त्वयि पातरि दातरि चापरतिं तमसा रजसावृतवृत्तिमिमं जनतारण तारयतापितकं मम जीवनमीनमिमं पतितं मरुघोरभुवीय सुभीयमहो करुणाब्धिचलोरमिजलानयनं जनतारण तारयतापितकम् भववारण कारण कर्म ततौ भवसिन्धुजले शिवमग्नमत करुणाञ्च समर्प्य तरिं त्वरितं जनतारण तारयतापितकम् अतिनाश्च जनुर्मम पुण्यरुचे दुरितौघभरै परिपूर्णभुव सुजघन्यमगण्यमपुण्यरुचिं जनतारण तारयतापितकम् भवकारण भवकारक नारक हारक हे भवतारक पातक दाहक हे हर शंकर किंकर कर्म चयं जनतारण तारयतापितकम् त्रिषितश्चिर्मस्मि सुधामितमेच्युत चिन्मय देहि बदान्यवर अतिमोहवशेन विनष्टकृतं जनतारण तारयतापितकम् प्रणमामि नमामि नमामि भवं भवजन्मकृते प्रणिशोदनकं गुणहीनमनन्तमितं शरणं जनतारण तारयतापितकम्। ॐ श्री परमेश्वराय नमः। हे श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारे, हे नाथ नारायण वासुदेव। श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारे, हे नाथ नारायण वासुदेव। श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारे, हे नाथ नारायण वासुदेव। श्री नारायण श्री पुरुषोत्तम भगवान की जय।